साल 1955 में प्रसिद्ध निर्देशक बिमल रॉय ने dilipkumar के साथ शरद चंद्र चट्टोपाध्याय के प्रसिद्ध उपन्यास देवदास पर आधारित फिल्म देवदास बनाई। इस उपन्यास पर आधारित भारत में छह अलग-अलग भाषाओं में फिल्में बनी हैं। कुंदन लाल सहगल, जो फिल्म प्रेमियों के लिए के एल सहगल के नाम से मशहूर है, वो प्रमथेश चंद्र बरुआ के निर्देशन में 1936 में भारत में बनी देवदास पर आधारित पहली फिल्म के नायक बने। bollywood में सन 2002 में संजय लीला भंसाली द्वारा निर्देशित और शाहरुख खान, माधुरी दीक्षित, ऐश्वर्या राय और जैकी श्रॉफ अभिनीत फिल्म देवदास सुपरहिट रही। निर्देशक अनुराग कश्यप ने देवदास की मूल कहानी का आधुनिकीकरण किया और नायक के रूप में अभय देओल के साथ फिल्म देव डी बनाए। सुनने में ये भी आता है कि निर्देशक प्रकाश मेहरा ने भी देवदास से अपने सर्वकालिक क्लासिक मुकद्दर का सिकंदर की स्टोरी आइडिया या कहानी का विचार लिया। हालांकि जब dilipkumar ने बिमल रॉय द्वारा निर्देशित देवदास फिल्म में अभिनय किया था, तब तक dharmendra ने हिंदी सिनेमा के दुनिया में प्रवेश ही नहीं किया था। उन दिनों युवा dharmendra की आंखों में bollywood के हीरो बनने का सपना चमकता था। dharmendra ने dilipkumar को अपने अभिनय जीवन में आदर्श मानते थे। dilipkumar के देवदास फिल्म से dharmendra इतने प्रभावित हुए कि वो आईने के सामने खड़े होकर देवदास फिल्म के डायलॉग बोलने का अभ्यास करते थे। बाद में जब dharmendra bollywood के एक प्रसिद्ध नायक बन गए, तब भी वह विभिन्न हलकों में कहते थे कि देवदास की भूमिका निभाना उनका सपना है। देवदास उनके लिए एक ड्रीम रोल है। वो बड़े पर्दे पर खुद को देवदास के रूप में देखना चाहते हैं। dharmendra अपने सपने को साकार करने के कगार पर आ गए थे जब प्रसिद्ध निर्देशक और गीतकार Gulzar साहब ने 70 के दशक में उनके साथ एक और देवदास फिल्म बनाने की योजना बनाई। उस योजना को साकार करने के लिए Gulzar साहब ने शरद चंद्र चट्टोपाध्याय के उपन्यास देवदास के आधार पर अपने फिल्म के स्क्रिप्ट भी लिख डाले। जल्द ही फिल्म की शूटिंग भी शुरू हो गई। इस फिल्म में dharmendra के अलावा अन्य कलाकार थे Hema Malini, शर्मिला टैगोर और लीला मिश्रा जी। Gulzar साहब के पसंदीदा संगीत निर्देशक राहुल देव बर्मन संगीत के निर्देशन के प्रभारी थे और फिल्म के प्रोड्यूसर थे कैलाश चोपड़ा। लेकिन दुख की बात यह है कि फिल्म देवदास शुरू से ही कई तरह के दिक्कतों से गुजर रही थी। शूटिंग शुरू होने के कुछ ही दिन बाद निर्माता कैलाश चोपड़ा को एहसास हुआ कि ये फिल्म ओवर बजट होने वाली है।
वो इन फ्यूचर इस फिल्म के वजह से फिनेंशियल प्रॉब्लम या आर्थिक संकट में पड़ सकते हैं। कुछ दिनों के शूटिंग के बाद फिल्म के निर्देशक गुलजार साहब को भी एहसास होने लगा कि उनकी स्क्रिप्ट में कई खामियां हैं, उनके उम्मीदों के मुताबिक तो ये फिल्म बन ही नहीं रही है। उनके लिए ये फिल्म बनाना आसान काम नहीं है। फिल्म के निर्माता और फिल्म के निर्देशक दोनों ने फिल्म बनाने में दिलचस्पी खो दी और केवल 10 दिनों के शूटिंग और दो रीलों के संपूर्ण होने के बाद गुलजार साहब के देवदास की परियोजना को रोक दिया गया और इसे शेल्व्ड या रद्द घोषित कर दिया गया। लेकिन इस फिल्म का एक बहुत बेहतरीन पोस्टर जारी किया गया था। इस फिल्म के बारे में बाद में गुलजार साहब एक इंटरव्यू में बोले थे, I had started making Devdas with Dharmendra and Hema Malini and in ten days it folded. I realised it was not an easy film to make and that it was not for me. I choose Dharmendra for the role because I felt he had and continues to have the youthful quality to play Devdas. Gulzar साहब ने आगे कहा कि मुझे देवदास के नायक के रूप में धर्मेंद्र पसंद थे, क्योंकि उन दिनों समकालीन नायकों में एक धर्मेंद्र ही थे जिनके अंदर मैंने देवदास के चरित्र को सफलतापूर्वक चित्रित करने की संभावना और उत्साह देखा था। धर्मेंद्र द्वारा निभाए गए देवदास का किरदार अंत तक दर्शकों के सामने नहीं आया। ये केवल धर्मेंद्र के लिए अफसोस की बात नहीं है, ये सभी फिल्म प्रेमियों के लिए एक बहुत बड़ी अफसोस की बात है। यदि देवदास फिल्म गुलजार, धर्मेंद्र और आर डी बर्मन के संयोजन में बनाई गई होती तो शायद इसे भारतीय फिल्म जगत में एक सर्वकालिक कल्ट क्लासिक माना जाता।